हेलो दोस्तों, मेरा नाम Vishesh Malik है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Windows Server 2012 में हम लोग बैकअप कैसे क्रिएट करते हैं। अब बैकअप क्रिएट करने से पहले डिस्कस करते हैं कि एक्चुअल में बैकअप होता क्या है। जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक 500 GB की हार्ड डिस्क यूज की हुई है, जिसमें मैंने एक C drive create किया हुआ है 50 GB का, जिसमें मैंने कोई भी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया हुआ है। एक है E drive, इसका साइज है 100 GB, जिसके अंदर मेरा कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा अवेलेबल है। ठीक है। एक है F drive 200 GB के साइज का, और ये अनलॉक्टेड स्पेस है। अब मान लीजिए ये जो ड्राइव है ई ड्राइव, इसमें मेरा कोई भी, चाहे वो पर्सनल इंपॉर्टेंट डेटा है चाहे ऑफिस का इंपॉर्टेंट डेटा है, काफी इंपॉर्टेंट डेटा सेव है। अब मान लीजिए किसी भी रीजन से ये डेटा करप्ट हो गया, चाहे एक्सीडेंटली डिलीट हो गया हो, चाहे वायरस ने इसको करप्ट कर दिया हो, यानी कि किसी भी रीजन से अगर मेरा इंपॉर्टेंट डेटा डिलीट हो जाता है या करप्ट हो जाता है, तो हो सकता है कि इसकी वजह से मुझे काफी लॉस हो। ठीक है। और किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर उसका डेटा लॉस हो जाता है तो उस कंपनी को काफी लॉस हो सकता है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए हम लोग क्रिएट करते हैं बैकअप। बैकअप जो है एक्चुअल में किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम की एक यूटिलिटी है जिसके थ्रू हम लोग एक्सीडेंटली डिलीट हुए डेटा को, करप्ट हुए डेटा को रिकवर कर सकते हैं। ठीक है डियर, तो अब आगे कंटिन्यू करते हैं। अब डिस्कस करते हैं हम लोग बैकअप टाइप्स। एक्चुअल में बैकअप जो है वो दो टाइप का होता है, manual backup and schedule backup. Manual backup के अंदर जब भी हमें बैकअप क्रिएट करना होता है तो उसके लिए हमें मैनुअली स्टेप परफॉर्म करने पड़ते हैं, लेकिन शेड्यूल बैकअप पर जस्ट हम लोग एक बैकअप पर टाइमिंग डिसाइड कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने यहां पर एक शेड्यूल प्रोवाइड किया कि मेरे सिस्टम के अंदर जब भी शाम के 6 बजे, जब भी मेरे सिस्टम के अंदर 6 PM हो, सिस्टम जो है ऑटोमेटिक ही बैकअप क्रिएट करना स्टार्ट कर दे। That is schedule backup. Manual backup के अंदर जब भी हमें बैकअप क्रिएट करना है तो उसके लिए हमें मैनुअली स्टेप परफॉर्म करने पड़ेंगे, लेकिन शेड्यूल बैकअप के अंदर जस्ट हम लोग बैकअप पर एक टाइमिंग डिसाइड कर देंगे, उस टाइम पर सिस्टम जो है ऑटोमेटिक बैकअप क्रिएट करना स्टार्ट कर देगा। क्लियर है?
तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक आइडिया हो गया होगा कि बैकअप एक्चुअल में होता क्या है और कितने टाइप का बैकअप होता है। ठीक है, तो अब हम लोग प्रैक्टिकल पर चलते हैं। तो दोस्तों बैकअप का प्रैक्टिकल परफॉर्म करने के लिए मैंने यहाँ पर एक वर्चुअल मशीन यूज की हुई है सर्वर 2012 विद एडी के नाम से। ठीक है, जरा इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं एक बार। इस पर मैंने अभी दो ड्राइव क्रिएट की हुई है, एक है ई ड्राइव के नाम से और एक है एफ ड्राइव ड्राइव लेटर के नाम से। ये देखिए जरा, ई ड्राइव में मेरा मान लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट डेटा सेव है। अब मैं चाहता हूं इस डेटा का बैकअप क्रिएट करना, ताकि किसी भी रीजन से अगर डेटा डिलीट हो जाता है, करप्ट हो जाता है, तो बैकअप के थ्रू मैं उसको रिकवर कर सकूं। ठीक है, तो अभी मुझे ई ड्राइव का बैकअप क्रिएट करना है और उस बैकअप को मुझे सेव करना है अपनी ही एक लोकल ड्राइव में जिसका ड्राइव लेटर है F। ठीक है, तो बैकअप सोर्स है हमारा ई ड्राइव, यानी कि जिस डेटा का आप बैकअप क्रिएट करना चाहते हैं, और बैकअप डेस्टिनेशन है F drive. ठीक है, अब बैकअप क्रिएट करने से पहले सबसे पहले हमें बैकअप फीचर्स इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब बैकअप फीचर को इंस्टॉल करने के लिए आप मैनेज पर क्लिक करेंगे। यहां पर आता है ऐड रोल एंड फीचर्स, इस पर क्लिक कीजिए, नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए, अगेन नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए, अगेन नेक्स्ट। ध्यान रखना दोस्तों, बैकअप के नाम से रोल्स नहीं होता है, फीचर होता है। तो रोल्स को हम लोग इंस्टॉल नहीं करेंगे, जस्ट यहां पर नेक्स्ट कर दीजिए और देखिए यहां पर आ जाता है फीचर्स ऑप्शंस। इनमें नीचे चलिए जरा, यहां पर स्क्रॉल डाउन करके यहां पर मिलेगा आपको विंडोज सर्वर बैकअप, इस पर चेक मार्क कर दीजिए। ठीक है, नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए, restart the destination server, check mark कीजिए, यस पर क्लिक कीजिए, इंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिए। तो यहां पर बैकअप फीचर्स जो है वो स्टार्ट हो जाएगा इंस्टॉलेशन। अभी वेट कीजिए थोड़ा।
देखिए इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गई है। तो जब तक ये बैकअप फीचर इंस्टॉल होता है कंप्लीट, तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूं। तो देखिए यहां पर बैकअप फीचर जो है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। क्लोज पर क्लिक कीजिए। अब सबसे पहले हम लोग मैनुअल बैकअप क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए आप टूल्स पर क्लिक कीजिए। अब यहां पर सबसे नीचे चले जाइए जरा, यहां पर मिलता है आपको विंडोज सर्वर बैकअप, उस पर क्लिक कीजिए। देखिए यहां पर Windows server backup option open हो गया है। थोड़ा वेट कीजिए यहां पर। इसके बाद यहां पर लोकल बैकअप पर क्लिक कीजिए। अब देखिए जरा यहां पर देखिए, अगर आप मैनुअल बैकअप क्रिएट करना चाहते हैं तो बैकअप वंस पर क्लिक कीजिए। अगर आप डिलीटेड आइटम को या करप्टेड डेटा को रिकवर करना चाहते हैं, रिकवर पर क्लिक कीजिए। और अगर आप बैकअप पर शेड्यूल प्रोवाइड करना चाहते हैं तो बैकअप शेड्यूल पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। यही ऑप्शन आप यहां से भी यूज कर सकते हैं। एक्शन पर क्लिक कीजिए, देख सकते हैं तीनों ऑप्शन आपको यहां पर भी डिस्प्ले हो रहे हैं, ठीक है। चाहे आप यहां पर क्लिक कीजिए, चाहे आप यहां पर क्लिक कीजिए, बात एक ही है। तो मैनुअल बैकअप क्रिएट करते हैं सबसे पहले हम लोग, तो बैकअप वंस पर क्लिक कीजिए। देखिए यहां पर Windows server backup wizard page open होने जा रहा है। देखिए बैकअप वंस विजार्ड ओपन हो गया है। डिफरेंट ऑप्शन पर ही रहने दीजिए, नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। देखिए फुल सर्वर का बैकअप क्रिएट करना है या आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डेटा को चूज करना चाहते हैं, तो चेक मार्क पर क्लिक कीजिए, सॉरी कस्टम पर क्लिक कीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यहां से जिस भी डेटा का आप बैकअप क्रिएट करना चाहते हैं उसको, उस डेटा को यहां से ऐड कराइए। ऐड आइटम पर क्लिक कीजिए। देखिए एक ऑप्शन ध्यान रखना, विंडोज सर्वर 2012 के अंदर आप फुल ड्राइव का भी बैकअप क्रिएट कर सकते हैं या फिर फुल ड्राइव को यूज ना करके जस्ट आप एक पर्टिकुलर फोल्डर का भी बैकअप क्रिएट कर सकते हैं। और चाहे तो आप लोग इसको कैंसिल करते एक बार प्रीवियस पर चलते, देखो फुल सर्वर का भी बैकअप क्रिएट कर सकते हैं या फिर एक पर्टिकुलर ड्राइव का भी बैकअप क्रिएट कर सकते हैं या फिर एक पर्टिकुलर फोल्डर का भी बैकअप क्रिएट कर सकते हैं। क्लियर है डियर? तो यहां पर मैं क्रिएट करना चाहता हूं ई ड्राइव का बैकअप, तो इस पर चेक मार्क कर दीजिए। चाहे तो आप इसको एक्सपेंड करके यहां से एक पर्टिकुलर आइटम का भी बैकअप क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो अब अभी मुझे कंप्लीट ई ड्राइव का बैकअप क्रिएट करना है। ओके पर क्लिक कीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। अब यहां से डेस्टिनेशन टाइप, डेस्टिनेशन का मीनिंग है कि आप डेटा का बैकअप कहां पर सेव करना चाहते हैं। देखिए, चाहे तो आप लोकल ड्राइव के अंदर ही बैकअप सेव कर सकते हैं या फिर किसी रिमोट शेयर्ड फोल्डर पर भी बैकअप सेव कर सकते हैं। तो रिमोट शेयर्ड फोल्डर पर बैकअप कैसे सेव करते हैं वो आगे चल के हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी मैं लोकल ड्राइव में ही बैकअप सेव करना चाहता हूं, तो लोकल ड्राइव पर ही चेक मार्क रहने दीजिए। नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। अब देखिए, बैकअप डेस्टिनेशन को सिलेक्ट कीजिए, यहां से ड्रॉप कीजिए और एफ ड्राइव जो हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था, एफ ड्राइव के अंदर मैं बैकअप सेव करना चाहता हूं। नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए और बैकअप पर क्लिक कर दीजिए। थोड़ा वेट कीजिए। यहां पर देखिए जरा, अब यहां पर बैकअप लोकेशन है एफ ड्राइव, यानी कि जहां पर बैकअप सेव हो रहा है। और यहां से आप देख सकते हैं बैकअप आइटम है ई ड्राइव, सेव हो रहा है एफ ड्राइव में। यहां पर बैकअप स्टार्ट हो चुका है, 10%, 13%, 14% बैकअप कंप्लीट हो चुका है। तो जब तक ये बैकअप कंप्लीट होता है तब तक मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूं। देखिए, बैकअप जो है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। बैकअप लोकेशन कहां पर सेव है? एफ ड्राइव में। और किस ड्राइव का आपने बैकअप क्रिएट किया है, इसका स्टेटस क्या रहा, ठीक है, क्लोज पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, इसको मैं मिनिमाइज कर लेता हूं। अब जरा देखते हैं चेक करके। तो आप my computer के अंदर जाइए, यहां पर देखिए इस ड्राइव का हमने बैकअप क्रिएट किया था। किस ड्राइव में क्रिएट किया था? एफ ड्राइव में। ये हमारे डेटा का बैकअप आ गया है। ठीक है, अब हम लोग डिस्कस करते हैं, मान लीजिए किसी भी रीजन से एक्सीडेंटली ये डेटा हमारा डिलीट हो गया। ठीक है, परमानेंटली डिलीट कर रहा हूं मैं, अभी मैनुअली डिलीट कर रहा हूं। अब मान लीजिए किसी भी रीजन से, चाहे हमसे ये डेटा एक्सीडेंटली डिलीट हो गया है या वायरस ने इस डेटा को करप्ट कर दिया है, अब आप बैकअप के थ्रू इस डेटा को कैसे रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग डेटा को रिकवर करते हैं। डेटा को रिकवर करने के लिए अगेन विंडोज सर्वर बैकअप के अंदर चलते हैं और रिकवर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं डेटा को रिकवर करने के लिए। अब देखिए यहां पर आपको सेलेक्ट करना है this server, यानी कि अगर आपने अपना बैकअप जो है वो लोकल मशीन पर ही सेव किया हुआ है। यहां पर आप रीड करके देख सकते हैं where is the backup stored, ठीक है, that you want to use for the recovery. आपने अपना बैकअप कहां पर स्टोर किया हुआ है जिस बैकअप को यूज करना चाहते हैं आप रिकवरी पर्पज से। अगर डेटा इसी लोकल मशीन में है तो this server को सिलेक्ट कीजिए, वरना इस ऑप्शन को भी आप सिलेक्ट कर सकते हो अनदर लोकेशन से बैकअप को रिकवर करने के लिए। तो अभी जो मेरा बैकअप है वो लोकल मशीन पर ही है, तो this server को ही चेक मार्क रहने दीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। यहां से आप सिलेक्ट कीजिए कि लास्ट टाइम आपने बैकअप कब क्रिएट किया था, उस डेट एंड टाइम को सिलेक्ट कीजिए, नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। फाइल एंड फोल्डर को ही रिकवर करना चाहते हैं उसी पर चेक मार्क रहने दीजिए और नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। अब देखिए ये है हमारा कंप्यूटर नेम जिसका हमने बैकअप क्रिएट किया था। इसको एक्सपेंड कीजिए। ई ड्राइव का बैकअप क्रिएट किया था और ये कुछ हमारे डेटा थे। आप देख सकते हैं वही डेटा यहां पर आया हुआ है जो हमारे डेटा रिकवर हुए, डिलीट हुए थे ई ड्राइव से। नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। अब देखिए यहां से रिकवरी ऑप्शंस, इस डेटा को जो हमारा डेटा डिलीट हुआ था इस डेटा को आप कहां पर रिस्टोर करना चाहते हैं, ओरिजिनल लोकेशन पर जहां से डेटा डिलीट हुआ था उसी लोकेशन पर रिकवर करना चाहते हैं या किसी अनदर लोकेशन पर। चाहे तो अनदर लोकेशन को पर चेक मार्क करके ब्राउज करके यहां से उस लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो जहां पर आप डेटा रिकवर करना चाहते हैं। तो मैं अभी ओरिजिनल लोकेशन पर ही रिकवर करना चाहता हूं जहां से डेटा डिलीट हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। अब देखिए फ्रॉम बैकअप और क्या क्या डेटा रिकवर हो रहा है, रिकवर पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए जरा फाइल रिकवरी प्रोग्रेस पर है। आप देख सकते हैं यहां पर जो जो डेटा रिकवर हो रहा है वो परसेंटेज में डिस्प्ले हो रहा है यहां पर। तो इसको रिकवर होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूं।
तो देखिए जरा यहाँ पर हमारा डेटा जो है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, File recovery progress complete successfully. अब चेक करते हैं क्या हमारा डेटा रिकवर हुआ है या नहीं हुआ है। चाहे तो आप यहाँ पर भी डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, पहले हमने बैकअप क्रिएट किया था वो भी सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ था। अब हमने फाइल रिकवरी की है वो भी सक्सेसफुली कंप्लीट की है। अब चेक करते हैं क्या डेटा हमारा सक्सेसफुली रिकवर हुआ है या नहीं हुआ है। तो वहीं पर चलते हैं my computer के अंदर, ई ड्राइव के अंदर। डियर आप अब यहां पर देख सकते हैं कि डेटा जो है वो हमारा सक्सेसफुली रिकवर हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो में अब अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया बैकअप होता क्या है, कितने टाइप का बैकअप होता है, बैकअप फीचर कैसे इंस्टॉल करते हैं और मैनुअल बैकअप कैसे क्रिएट करते हैं और डिलीटेड या करप्टेड डेटा को हम लोग कैसे रिकवर करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग यहीं पर पॉज करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि बैकअप को हम लोग नेटवर्क लोकेशन पर कैसे सेव कर सकते हैं और नेटवर्क लोकेशन से ही हम लोग कैसे रिकवर कर सकते हैं और बैकअप पर शेड्यूल कैसे प्रोवाइड करते हैं, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.